Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे तीन ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनके बारे में बात करना चाहता हूँ, जिनको आपको वॉच करना है। कुछ मैक्रो डेटा है और दो मीटिंग्स हैं। तो सबसे पहले चीज़ है जो मैक्रो डेटा है जिस पे आपकी नज़र रखनी है, जो कि इन्फ्लेशन से रिलेटेड है। पहला है यूएस डॉलर का क्या चल रहा है। तो यूएस डॉलर राइट now 102.2 पे बंद हुआ है और ये 101.3 के आसपास था लास्ट वीक। तो डॉलर मजबूत हो रहा है, जिससे आपका फॉरेन फंड्स इमर्जिंग मार्केट से बाहर जाते हैं, आपका जो रुपी है, हमारा करेंसी कमज़ोर होता है। तो ये पहली चीज़ आपको नज़र रखनी है मैक्रो जो डेटा है उसमें। दूसरी चीज़ आपको जो ध्यान देनी है वो है क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल 118, 117 डॉलर के आसपास जा रहा था और फ्राइडे को इसने 121 का लेवल क्रॉस कर लिया है, जो कि इंडिया के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो अब यहाँ पे इससे इम्पैक्ट क्या पड़ेगा कि आपका सीधी सी बात है, इंडियन के इंडिया के इन्फ्लेशन पे इम्पैक्ट पड़ेगा, जो इंडिया का डेट है, जो देखिए आप लोगों को सस्ता बेच सकते हो लेकिन आपको तो ऑयल महंगा ही पड़ रहा है। और कई लोग रशिया ऑयल बोलेंगे, रशिया ऑयल हमारे टोटल ऑयल इम्पोर्ट का बहुत ही कम भाग है। ईरान से जो तेल है, हम बहुत सारे देशों से तेल लेते हैं। अगर आप देखेंगे उसका तो जितना भी डिस्काउंट विस्काउंट जो लोग बोल रहे हैं वो सिर्फ एक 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 मोटिव है उसके पीछे कि ये क्रिएट माहौल क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दिक्कत अब कैसे नहीं है, आप टोटल इंडिया का इंपोर्ट देख लो कि कहाँ कहाँ से कितना हो रहा है, तो आप पाएंगे कि जो डिस्काउंट वाला ऑयल है हार्डली टेन ट्वेंटी परसेंट होगा, एट्टी परसेंट ऑयल हमको वन ट्वेंटी वन पे पड़ रहा है। हम यूएस से भी ऑयल लेते हैं अगर आपको नहीं पता है तो आपको पता होना चाहिए कि ये पूरा का पूरा जो इन्फ्लेशन इन्वायरमेंट है ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रूप ले रहा है। 121 डॉलर पे ऑयल है और 121 is a very high level for India, 100 के ऊपर एवरीथिंग is bad, ठीक है। तो बैंक्स में और यील्ड्स स्पाइक हो सकती हैं क्योंकि यूएस में भी यील्ड स्पाइक हुई है। तो यूएस में पहली चीज़ है कि 2.94 वहाँ की 10 ईयर यील्ड है जो कि बहुत हाई लेवल पे है, 3 क्रॉस करती है तो उसके बाद बहुत दिक्कत आ जाएगी। और आपका जो करंट सिस्टम बना हुआ है कि भाई आपका डॉलर भी हाई है, आपका क्रूड भी हाई है, आपकी यील्ड भी हाई है, ये सस्टेनेबल नहीं है और इक्विटी मार्केट्स के लिए अच्छा नहीं है। तो पहले ये मैक्रो डेटा हो गया। दूसरी चीज़ है कि फेड की पॉलिसी आने वाली है 14-15 जून को, तो ऑलरेडी 10 दिन बचे हुए हैं और आपको पता है कि एक ब्लैकआउट जोन हो जाती है जहां पे मार्केट डरने लगते हैं कि फेड क्या करने वाला है। और अभी जॉब डेटा जो आया है फ्राइडे का वो बहुत स्ट्रांग है, बहुत स्ट्रांग है, मतलब उम्मीद से भी अच्छा। तो जॉब डेटा स्ट्रांग है, इन्फ्लेशन आपकी बहुत स्ट्रांग है, तो ये दिखाता है कि यार डिमांड इतनी ज़्यादा है कि उसको कैसे टेम डाउन किया जाए। और उसी लिए अभी जो मीटिंग हुई थी रिसेंटली कि जो बाइडन और जेनेट येलेन और जो आपका पावेल है जो फेड का चीफ है उनके बीच में, और फॉर श्योर उसी के बाद क्यूटी क्वांटिटेटिव टाइटनिंग स्टार्ट हुई है और रेट हाइक भी एग्रेसिव हो सकता है इस मीटिंग में 0.5 ना 0.75 हाइक करें, क्योंकि उनको फ्रंट लोड करना पड़ेगा। पहले ज़्यादा हाइक कर दो, बाद में थोड़ा सॉफ्ट जाओ, क्योंकि शुरू में अगर अभी हाइक नहीं करेंगे तो फिर आपका मिड टर्म इलेक्शन नवंबर में है, तब तक बहुत लेट हो जाएगा। तो ये एक चीज़ हो गई। अब जो फेड की मीटिंग है उसके अलावा एक और मीटिंग है जो अगले ही हफ्ते है, तुरंत सबसे पहले जो पड़ने वाली है वो है आरबीआई की मीटिंग। तो आरबीआई भी सेम प्रॉब्लम में फंसा हुआ है कि करें तो करें क्या, सीधी सी बात है रेट को बढ़ाना पड़ेगा और रेट्स अगर बढ़ेंगे तो डेफिनेटली ये एक बड़ा इशू बन सकता है इंडियन इक्विटीज़ के लिए। कई लोग बोलते हैं डीआईआई बचाएगा मार्केट को, लोग बचाएंगे मार्केट को, लेकिन आपको बता दूं एचएनआई और जो एचएनआई बड़े लोग होते हैं, जो लोन होता है ना उसमें सबसे बड़ा एक्सपोजर, जो सबसे ज़्यादा लोन यहाँ वहाँ से अलग अलग तरीकों से लोग उठाते हैं वो बड़े लोग उठाते हैं। तो वो हो गए इंडिविजुअल बड़े इन्वेस्टर प्लस जो आपका डीआईआई है। तो आपको क्या लगता है डीआईआई के पास सारा पैसा खुद का ही होता है? तो सीधी सी बात है, जब लोग पैसा लगा रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसा है, सस्ते में मिल रहा है लोन, तो सबके पास लिक्विडिटी है, तो लोग बोलते हैं कि पैसा इतना है, थोड़ा थोड़ा म्यूचुअल फंड या जहाँ भी आपको डालना है वहाँ डालेंगे। तो डीआईआई के पास पैसा बना रहता है, लेकिन वो पैसा भी ड्राई अप होगा, तो डीआईआई भी जितना सपोर्ट कर रहा है उतना सपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो ये सारी जो चीज़ें मैंने शेयर की, पहला है data, macro data, dollar, ten year yield, India की यील्ड और आपका जो क्रूड ऑयल है, इन तीनों पे ऑलरेडी नज़र आपकी होनी चाहिए क्योंकि तीनों ने स्पाइक लिया है। और ऑयल सबसे जो खतरनाक चीज़ है जिससे हमारे बैंकिंग सेक्टर, BankNifty पे ज़्यादा असर पड़ेगा, BankNifty ज़्यादा प्रॉब्लम देता है। जिस दिन भी ऑयल उठता है उस दिन BankNifty ज़्यादा गिरता है। तो BankNifty मोस्ट प्रॉब्ली मेरे हिसाब से अगले वीक मंडे ट्यूसडे एटलीस्ट काफ़ी बुरा कर सकता है, आरबीआई पॉलिसी तक बुरा कर सकता है। तो next week is going to be week for BankNifty. IT भी कमज़ोर रहेगा क्योंकि यूएस में टेक कमज़ोर है, लेकिन ओवरऑल मैं कहूँगा कि मार्केट ही वीक रहेगा क्योंकि IT support कर नहीं पाएगा, यूएस में भी टेक गिर रहा है, यील्ड्स बढ़ रही हैं और बैंक तो ऑयल के कारण गिरेगा ही। तो ये माहौल इंडिया के लिए है। तो मतलब इंडियन मार्केट अगले दो तीन दिन आरबीआई पॉलिसी के दिन तक, उस दिन हो सकता है कोई रिलीफ बाउंस आए, लेकिन मंडे ट्यूसडे मुझे ऐसा लगता है कि कमज़ोर रहने चाहिए बिकॉज ऑफ दिस डेटा. और दूसरा है आरबीआई पॉलिसी, फिर उसके बाद है फेड की मीटिंग चौदह पंद्रह जून को, फोर्टीन फिफ्टीन जून को। तो जब तक ये फोर्टीन फिफ्टीन जून की मीटिंग नहीं हो जाती मार्केट्स प्रेशर में रहेंगे क्योंकि यूएस फेड ही है जो सब कुछ कर रहा है और जो जॉब डेटा आया है वो इतना स्ट्रांग है कि उसके बाद उम्मीद ये है कि पॉइंट फाइव से ज़्यादा कहीं ना कर दे फेड, और ये एक शॉकर होगा मार्केट के लिए, इकॉनमी के लिए। क्योंकि अभी मतलब कई लोग बोल रहे हैं कि रिसेशन आ रहा है क्या, आ चुका है क्या, बहुत से लोग बोलते हैं आ चुका है क्या। तो हाई इन्फ्लेशन में भी रिसेशन आ सकता है जिसको कहते हैं स्टैगफ्लेशन। कई लोग बोले कि यार तुम बोलते हो रिसेशन, तुम बोलते हो इन्फ्लेशन, हाँ उसको कहते हैं स्टैगफ्लेशन इकोनॉमी में, और वो चीज़ हम करंटली झेल रहे हैं। और ये इसका सोल्यूशन बड़े बड़े बैंक्स के पास भी नहीं है, सिर्फ एक ही रहता है कि आप मार्केट को, इकोनॉमी को for short term crash करो, माहौल पूरा सा एकदम गमगीन कर दो, लोगों मतलब लोग परेशान हो जाएं, हैरान हो जाएं, पैसे खर्च करना कम कर दें और फिर उसको धीरे धीरे बूस्ट करो ताकि ये इन्फ्लेशन, क्योंकि अगर आपके पास टाइम नहीं है, क्योंकि यूएस यूएस का जो इलेक्शन है मिड टर्म वो नवंबर में है और अब ज़्यादा महीने बचे नहीं है, तो इनको आज एक्शन लेना पड़ेगा ताकि अगले एक दो महीने में इन्फ्लेशन थोड़ी कंट्रोल हो और नवंबर आते आते आपका फिर से थोड़ी मार्केट का माहौल ये सुधार पाएँ, जिससे कि वो चुनाव जीत पाएँ। तो ये ओवरऑल स्ट्रैटेजी मुझे लग रही है और इसके बारे में मैंने जनवरी में भी कहा था कि मिड टर्म इलेक्शन जैसे जैसे पास आएगा तो इन्फ्लेशन बड़ा इशू बन जाएगा और फिर कोई नहीं देखेगा मार्केट को, और वही चीज़ आज हो रही है।
तो इस चैनल पे ट्यून इन रहिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबा के रखिए। हम ये बातें जो आज हो रही हैं मार्केट में छः महीने पहले से बोल रहे थे। आप लोग बोलेंगे छः महीने पहले क्या करते, क्यों नहीं कर सकते थे? मैंने किया, मैं जाके ऊपर अठारह हज़ार, अठारह हज़ार दो सौ में मैंने एक बार नहीं फंसा। हर बार वहाँ जाता था तो जो भी मेरी इक्विटी रहती थी मैं निकल जाता था। तो कर सकते थे। और मैंने हर बार कहा कि cash is the king, bank में रख दो पाँच परसेंट मिलेगा, वो बेटर है। और लोग नहीं किए तो बड़े बड़े लोग अपने, है ना, ये पचास लाख की इन्वेस्टिंग, साठ लाख की इन्वेस्टिंग, पता नहीं उनकी इन्वेस्टिंग आधी हो गई है कि एक चौथाई हो गई है, लेकिन माहौल तो ऐसा ही है। तो पॉइंट सिंपल है कि इन चीज़ों पर नज़र रखिए, बहुत ज़्यादा ग्रीडी मत होइए। और ट्रेडिंग जिसको भी करना है, अगर आपकी ट्रेडिंग अभी तक अच्छी रही है तो आपको सिंपल सा है, कैपिटल थोड़ा कम रख के अगले एक दो महीने ट्रेड करना चाहिए। मतलब अगर आप हंड्रेड परसेंट कैपिटल आपका दस लाख रुपए है तो आपको दो से तीन लाख से अब ट्रेडिंग करना शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा हाई है, मूवमेंट्स वाइल्ड स्विंग होंगे तो पैसा आपको उतना ही बन सकता है, लेकिन रिस्क हाई है तो कैपिटल डैमेज होने के चांसेस भी हैं। सब्सक्राइब, लाइक और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करिए ताकि उनको पता चले कि सही चीज़ क्या है जिस पे भरोसा करना है और कौन सी चीज़ें हैं जो मार्केट को इम्पैक्ट कर रही हैं, कर सकती हैं, ये प्रॉब्लम कब तक बनी रह सकती है। मेरे हिसाब से जुलाई और अगस्त मैक्सिमम है जहां तक आपको पेन रहेगा, उसके बाद ही आपको एक अच्छा मूव अपसाइड मिलेगा। लेकिन वो अच्छा मूव अपसाइड का बहुत बड़ा उम्मीद मत करिएगा, क्योंकि पैसा जा रहा है और ये पैसा जल्दी नहीं आएगा। लेकिन ये है कि कहीं ना कहीं एक बेस बनेगा, बेस से आप टेन परसेंट ऊपर जाके कहीं पे सेटल होगे। वो बेस कहाँ पे बनेगा? मेरे हिसाब से फोर्टीन फाइव हंड्रेड है, बहुत सारे लोग फोर्टीन थाउजेंड बोल रहे हैं, हमें नहीं पता, लेकिन एक एस्टिमेट के हिसाब से फिफ्टीन थाउजेंड से फोर्टीन थाउजेंड के बीच में कहीं पे बन सकता है, जो कि एक अच्छा केस है हमारे लिए, क्योंकि उसमें हम उम्मीद करेंगे कि जो अगली रैली शुरू होगी उसमें आपका पोर्टफोलियो जो भी जो भी आप बनाओगे वो अच्छे खासे फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट रिटर्न दे सकता है, क्योंकि एक बार बहुत ही ज़्यादा डैमेज हो जाता है ना इक्विटी में तो उसको टाइम ज़्यादा लगता है। तो फोर्टीन फाइव हंड्रेड, फोर्टीन थ्री हंड्रेड एरिया तक जाए और वहाँ पे वहाँ से बाउंस आ जाए तो ये एक अच्छा सिनेरियो है। बुरा सिनेरियो है बारह हज़ार पाँच सौ से तेरह हज़ार, ट्वेल्व थाउजेंड टू थर्टीन थाउजेंड के बीच में कहीं पे बेस बने, बुरा सिनेरियो है वो। अच्छा सिनेरियो ये है जो मैंने आपको बताया। तो ये सभी मेरे व्यूज़ थे। आई होप वीडियो अच्छा लगा। Thank you very much guys, see you soon, take care.